Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने ट्रांजिशन वाली Animation जो है, ट्रांजिशन वाला जो इफ़ेक्ट है वो हमने अप्लाई करना है अपनी इमेज व्यू के ऊपर। और इस बार जो हम फ्लिपिंग की टाइप यूज़ करेंगे वो हम करेंगे Flip From Left, और इससे पहले flip from right, flip from top, flip from bottom, इस तरीके के टाइप्स के video tutorial मैं ऑलरेडी चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वाले video ट्यूटोरियल्स मेरे फॉलो नहीं किए तो वो भी आप एक बार इस video के बाद ज़रूर फॉलो कर लें। तो चलिए आ, इस ट्रांजिशन के अंदर हम जो इमेज है उसको आ, फ्लिप करेंगे लेफ़्ट टू राइट की तरफ। तो चलिए, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, आप देख सकते हैं मैंने एक इमेज ली हुई है जो कि है रेड फोर्ट की, और नीचे आप देख सकते हैं मैंने एक बटन लगाया हुआ है येलो कलर का, और जैसे ही इस स्टार्ट ट्रांजिशन बटन के ऊपर मैं क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे कि जो फ्लिपिंग है वो यहाँ पे ट्रांजिशन का जो इफेक्ट है वो लेफ़्ट टू राइट जो है वो निकल के आता है, और जो बटन है उसका भी जो कलर है वो ग्रीन से फिर से येलो हो जाता है। तो इस तरीके की जो ट्रांजिशन का इफ़ेक्ट और Animation जो है वो मैंने इस एप्लीकेशन के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट की हुई है। तो फिर से आप देखिए, जैसे ही मैं स्टार्ट ट्रांजिशन वाले बटन पे क्लिक करता हूँ तो फ्लिपिंग यहाँ पे शुरू होती है, और साथ के साथ जैसे ही आपकी ट्रांजिशन ख़त्म होती है आपका जो बटन है वो ग्रीन कलर से फिर से येलो कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो चलिए, ये है हमारी आज की एप्लीकेशन, इसको हम कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं वो हम देखेंगे Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ। मगर उससे पहले मैं आपको इस एग्जाम्पल के रिलेटेड जो थ्योरी के रिलेटेड इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो बताना चाहता हूं, क्योंकि आपको पता ही है जितने भी video ट्यूटोरियल्स मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूं तो हर एक video tutorial में प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट एक दो टर्म्स हैं वो ज़रूर बताता हूं, ताकि आप गूगल पे इन सर्च इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहली जो टर्म है जहाँ जिसे हम कंसेप्ट कह सकते हैं वो है Animation. तो Animation जो है वो iOS के यूज़र इंटरफेस में काफ़ी क्रिटिकल पार्ट है, क्योंकि यही हमारी एप्लीकेशन को एक पावर प्रोवाइड करता है ताकि यूज़र की जो अटेंशन है वो हम पर्टिकुलर एरिया पे जो है वो बना पाएँ।
और एनिमेशन के साथ आपकी जो एप्लीकेशन है वो और भी पॉलिश्ड होके निकलती है और उसे यूज़ करना इजी हो जाता है। और iOS का जो फ्रेमवर्क है वो हमें डिफरेंट डिफरेंट APIs प्रोवाइड करता है, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स प्रोवाइड करता है, जिनके हेल्प के साथ हम जो एनिमेशन है वो काफ़ी इजी वे के साथ क्रिएट कर सकते हैं। और उनमें से सबसे जो सिंपल API है वो है U I view dot animate API। और अगर बात करें U I view dot animate API की, तो ये एक काफ़ी ईजीएस्ट वे है जिसके साथ हम किसी भी व्यू की प्रॉपर्टीज़ के अंदर मॉडिफिकेशन करके उसकी प्रॉपर्टीज़ की जो वैल्यूज़ हैं उनको चेंज करके एक एनिमेशन का जो इफ़ेक्ट है वो प्रोवाइड कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशन के अंदर। तो आप इजीली एनिमेट कर सकते हैं मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ को चेंज करके एक ही ब्लॉक के अंदर। और अब बात करते हैं U I view dot transition की। तो अगर आप कहीं पे भी एप्लीकेशन के अंदर जो हमारे पास प्री डिफाइंड ट्रांजिशन इफ़ेक्ट्स हैं उनको यूज़ करना चाहते हैं किसी भी कंटेनर व्यू के ऊपर, तो आप U I view dot transition method जो है उसकी हेल्प ले सकते हैं। और इसी U I view dot transition method को हम आज की एप्लीकेशन के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे। अब बात करते हैं ट्रांजिशन की। तो ट्रांजिशन सिंपल वर्ड्स में आप कह सकते हैं कि ये प्री डिफाइंड जो आ, एक एनिमेशन इफ़ेक्ट्स हैं जिनको आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, चाहे ये लिमिटेड है मगर ये काफ़ी पावरफुल है और काफ़ी सिंपल है टू इम्प्लीमेंट। जैसे हमारे पास सेवन टाइप्स के ट्रांजिशन एनिमेशन ऑप्शंस हैं जिनको तीन कैटेगरीज के अंदर UIKit के थ्रू प्रोवाइड किया गया है। सबसे पहली कैटेगरी है फ्लिपिंग, जिसमें आज हम सीखेंगे transition flip from left, और बाकी तीन जो है वो ऑलरेडी हम अपने चैनल के ऊपर as a video tutorial upload कर चुके हैं। उसके बाद हम सीखेंगे कर्लिंग की जो टाइप है वो उसमें दो तरीके की टाइप है, कर्ल अप कर्ल डाउन, और एक अदर हमारे पास कैटेगरी है जिसमें हम ट्रांजिशन क्रॉस डिज़ोल्व, दो इमेजेस को आपस में कंबाइन करना जो है एक के बाद दूसरी जो है एम्बेड करना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स ये बातें थी थ्योरी के रिलेटेड जो आपके लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली इस एप्लीकेशन को कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ क्योंकि हम बिल्कुल बिगिनिंग से एक नए प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पे शुरुआत करेंगे XCode के अंदर। सिंगल व्यू ऐप डेवलप करनी है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी आप नेम देना चाहते हैं वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे रख देता हूँ ट्रांजिशन FlipFromLeft और बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। और जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे यहाँ पे स्विफ्ट। अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर लेना है ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो इस तरीके से मैंने एक फ़ोल्डर क्रिएट कर दिया और इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट मैंने जो है वो क्रिएट कर दिया है। अब आप देख सकते हैं मेरा प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का मेरे पास वर्जन है वो है 5 और अगर बात करें XCode की तो ये है 10.2.1। अगर आपके पास इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इनकेस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हम यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो रिस्पॉन्स है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। तो चलिए, सबसे पहले हमने इस एप्लीकेशन का ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस रेडी करना है। तो उसके लिए मैं मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलता हूँ और यहाँ पे अब हम आ, अपने कैनवस के ऊपर जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है उसको रेडी करेंगे। तो अब आपने इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू सबसे पहले एक इमेज व्यू को यहाँ पे सर्च करके इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब आपने इसकी जो विड्थ एंड हाइट है वो अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे फिक्स करनी है। और अब हमने फिर से ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक बटन को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है नीचे, और इस बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे येलो कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा इसकी भी विड्थ एंड हाइट जो है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब आप चाहें तो इसका जो टाइटल है वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्टार्ट ट्रांजिशन और इसका फ़ॉन्ट आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, 20 कर दीजिए, और यहाँ पे आप इसको बोल्ड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे बोल्ड कर देता हूँ। तो आप चाहें तो इसका जो टेक्स्ट कलर है वो ब्लैक भी कर सकते हैं। अब हमने अपनी ओरिजिनल एप्लीकेशन के अंदर एक इमेज को यूज़ किया था जो कि थी लाल किला की इमेज। तो मैं उसी इमेज को यहाँ पे लेके आता हूँ। तो मैंने इंटरनेट से पहले से ही जो इमेजेस हैं वो डाउनलोड करके रखी हुई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इनमें से जो रेड फोर्ट वाली इमेज है इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस असेस फोल्डर के अंदर। तो चलिए इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं और आप देख सकते हैं इमेज हमारी जो है वो प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट हो चुकी है।
अब हमने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर इस इमेज को इस इमेज व्यू के ऊपर एम्बेड करना है यहाँ से। चलिए इमेज लग चुकी है, इसका जो कंटेंट मोड प्रॉपर्टी है उसको मैं स्केल टू फिल कर देता हूँ ताकि पूरी की पूरी जो स्पेस है वो ये ऑक्यूपाई कर पाए। अब हमने इस इमेज व्यू का आईबी आउटलेट, इस बटन का आईबी आउटलेट एंड बटन का जो आईबी एक्शन है वो क्रिएट करने हैं। तो उसके लिए आ, मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर उसी की हेल्प लूँगा। मगर उससे पहले चलिए यहाँ पे जो आ, यहाँ से जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ न्यू कंस्ट्रेंट्स इस इमेज के ऊपर इस तरीके से। आप देखिए मैंने चार कंस्ट्रेंट्स अप्लाई कर दिए हैं। आप इस बटन को सिलेक्ट करते हैं और इस पे भी जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो यहाँ पे इस तरीके से अप्लाई कर देते हैं और मेरे कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो अप्लाई हो चुके हैं। अब मैंने असिस्टेंट एडिटर के अंदर जाना है, यहाँ से साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि क्लियरली आप यहाँ पे देख पाएँ। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास यहाँ पे राइट साइड पे ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर। तो इसमें सबसे पहले इमेज व्यू का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करते हैं। तो आपने इसको सिलेक्ट करना है, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप, और यहाँ पे कोई भी नेम आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ माई इमेज व्यू, कनेक्ट कर देते हैं। इसी वे के साथ कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप, यहाँ पे लिखेंगे माई बटन व्यू और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने व्यू डिड लोड जहाँ पे मेथड है आपका, उसके बाद आपने इस बटन को सिलेक्ट करके कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना, यहाँ पे इसका एक्शन लिखना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार्ट ट्रांजिशन और इसे कनेक्ट कर देते हैं। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं IB outlet and IB action दोनों ही बन चुके हैं। फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में चलते हैं, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं और एक बार व्यू कंट्रोलर को मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। अब हमारा जो मेन फोकस है वो रहेगा कोडिंग की तरफ। तो चलिए, कोडिंग बड़ी इजी है, सिंपल है। करना क्या है, साइड वाले पैनल्स को हाइड कर देते हैं ताकि कोडिंग आप क्लियरली देख पाएँ। सबसे पहले इस कमेंट वाली लाइन को मैं डिलीट कर देता हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब आपने जो कोडिंग करनी है इस स्टार्ट ट्रांजिशन आईबी एक्शन के अंदर करनी है। तो अब हम यहाँ पे जो API जहाँ जिसे आप मेथड कह सकते हैं वो हम यूज़ करेंगे UIView.transition, और इसमें पहले वाला जो विद वाला जो पैरामीटर वाला जो मेथड है वो हमने यूज़ करना है। विद में लिखेंगे जिस यूआई व्यू के ऊपर आप एनिमेशन अप्लाई करना चाहते हैं या ट्रांजिशन अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा माई इमेज व्यू। ड्यूरेशन में हम यूज़ करेंगे कितने सेकंड के लिए जो एनिमेशन है, जो ट्रांजिशन है वो इफ़ेक्ट करे, थ्री सेकंड यहाँ पे दे देते हैं। ऑप्शन में हमने यहाँ पे यूज़ करना है डॉट के बाद कि आप कौन सी टाइप जो है वो यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे टाइप यूज़ करूँगा transition FlipFromLeft. अब हमने Animation वाला ब्लॉक इस तरीके से क्रिएट करना है और कंप्लीशन वाला ब्लॉक भी इस तरीके से क्रिएट करना है। और Animation वाले ब्लॉक में हम करेंगे अपने बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो हम करेंगे ग्रीन, इस तरीके से। और जब आपकी Animation जहाँ आपकी ट्रांजिशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाए उसके बाद में हम कंप्लीशन के अंदर इस तरीके से अंडरस्कोर इन लिखेंगे और यहाँ पे फिर से जो बटन का बैकग्राउंड कलर है वो वापस करेंगे येलो कलर। तो मैं U I view dot yellow, U I colour view colour dot yellow इस तरीके से कर देता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने आ, कोडिंग जो है वो कर दी है। आ, एक मैंने Animation वाले ब्लॉक में कलर चेंज किया है बटन का, जो कि ग्रीन कलर होगा, और जैसे ट्रांजिशन कंप्लीट होगी उसके बाद में मैंने बटन का जो कलर है वो फिर से येलो कर दिया है। तो ये है कोडिंग। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको एक बार सेव करता हूँ। ऐप हमारी बिल्कुल रेडी है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी बिल्कुल रेडी है। इसको अब हम बिल्ड एंड रन करते हैं और देखते हैं किस तरीके से इसकी जो आउटपुट है वो सिमुलेटर के अंदर जो है वो निकल के आती है। तो ऐप आप देख सकते हैं इसका बिल्ड विदाउट एनी एरर यहाँ पे सक्सीड हो चुका है और अब हमारी ऐप जो है वो सिमुलेटर के अंदर जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है। तो मैं जैसे ही स्टार्ट ट्रांजिशन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं बिल्कुल FlipFromLeft जो है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है ट्रांजिशन, और नीचे जो बटन है <clears throat> उसका भी जो कलर है वो यहाँ पे ग्रीन होता हुआ फिर से येलो हो रहा है जैसे ही आपकी ट्रांजिशन कंप्लीट होती है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें हमने देखा कि कैसे UIView.transition वाली API को यूज़ करके हमने जो प्री डिफाइंड ट्रांजिशन का जो इफेक्ट है FlipFromLeft वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास उसी टाइम पे पहुंच पाए। तो चलिए फ्रेंड्स, चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।